दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point subscriber के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। छोटे मन से कोई बड़ा नहीं होता, टूटे मन से कोई खड़ा नहीं होता। खुश रहो, आगे बढ़ो, क्योंकि सुबह का भूला शाम को घर आ जाए तो वह भूला नहीं कहलाता। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 11 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले चैनल को Subscribe करके बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको Daily करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलता रहे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मोटिवेट जरूर करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी मित्रों के साथ ताकि उनकी हेल्प हो सके। वीडियो को आखिरी तक जरूर देखा करें, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं सारे क्वेश्चन। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करें दोस्तों। आज का हमारा पहला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, 9 जनवरी 2019 को निम्नलिखित में से किसने एक ऑनलाइन अभियान वेब वंडर वुमेन लॉन्च किया है? तो क्या दोस्तों महिला और बाल विकास मंत्रालय ने, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, महिला और बाल विकास मंत्रालय ने 9 जनवरी 2019 को एक ऑनलाइन अभियान W W W web wonder women शुरू किया है। इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य दोस्तों उन महिलाओं के असाधारण उपलब्धियों की खोज करना और उनका जश्न मनाना जिन्होंने सोशल मीडिया के माध्यम से समाज को प्रभावित किया है, ठीक है। और दोस्तों ये मंत्रालय ने ब्रेक थ्रू और ट्विटर इंडिया के सहयोग से अभियान शुरू किया है, ठीक है। तो याद रखिएगा, वेब वंडर वुमेन किसने लॉन्च किया ऑनलाइन अभियान? महिला और बाल विकास मंत्रालय ने। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने 2 जनवरी 2019 को कहाँ पर गंगा जल परियोजना का उद्घाटन किया है? तो मोदी जी ने गंगा जल परियोजना का उद्घाटन किया है आगरा में, ठीक है, यूपी में, ठीक है। इस कार्यक्रम को दोस्तों बेहतर पेयजल की आपूर्ति प्रदान करेगा, जिसमें निवासियों के साथ साथ पर्यटकों को भी इसमें लाभ होगा, ठीक है, प्रॉफिट होगा। और इस परियोजना का लक्ष्य दोस्तों गंगा के 140 क्यूसेक जल को आगरा में लाना है। उन्होंने दोस्तों आगरा में 2980 करोड़ रुपए की नागरिक परियोजनाओं की भी शुरुआत की है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 9 जनवरी 2019 को आगरा में गंगा जल परियोजना का उद्घाटन किया है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, याद रखिएगा। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके मोटिवेट जरूर किया करें और इस वीडियो को टारगेट लाइक से 15,000 फटाफट वीडियो लाइक कर दें। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है दोस्तों, अलायंस फॉर मीडिया फ्रीडम के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अलायंस फॉर मीडिया फ्रीडम के चेयरमैन बनाए गए हैं एन राम, ठीक है, ऑप्शन डी। एन राम को दोस्तों अलायंस फॉर मीडिया फ्रीडम के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है, ठीक है। और अलायंस मीडिया स्वतंत्रता, मीडिया स्वायत्तता, पत्रकारों की सुरक्षा की दिशा में कार्य करने के लिए समर्पित है ये। और N Ram the Hindu group के अध्यक्ष भी हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है, अलायंस फॉर मीडिया फ्रीडम के अध्यक्ष रूप में किसको नियुक्त किया गया है? एन राम को।
क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, किसे 2018 Confederation of African Football Player of the Year नामित किया गया? तो ये दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मोहम्मद सलाह को, ठीक है, ऑप्शन ए। दोस्तों लिवरपूल के मोहम्मद सलाह को 2018 Confederation of African Football Player of the Year नामित किया गया, ठीक है, याद रखिएगा। और उन्होंने दूसरी बार ये पुरस्कार जीता है। दोस्तों इसके अलावा दोस्तों ह्यूस्टन डैश और दक्षिण अफ्रीका के फॉरवर्ड थम्बी कागलन्ना को महिला प्लेयर ऑफ द ईयर चुना गया है, ठीक है। और ये जो मोहम्मद सलाह हैं दिसंबर दो अठारह में दूसरी बार BBC African footballer of the year चुना गया था। तो ये मोहम्मद सलाह हो जाएगा, याद रखिएगा। दो हज़ार अठारह Confederation of African Football Player of the Year नामित किया गया है मोहम्मद सलाह को। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ दोस्तों, आरबीआई ने सेंट्रल बैंक ऑफ श्रीलंका को कितने मिलियन डॉलर ऋण प्रदान करने पर सहमति व्यक्त की? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 400, ठीक है, 400 मिलियन डॉलर। देखिए दोस्तों आपको बता दें कि 9 जनवरी 2019 को भारतीय रिजर्व बैंक ने सेंट्रल बैंक ऑफ श्रीलंका को 400 मिलियन डॉलर ऋण प्रदान करने की घोषणा सहमति व्यक्त की है। और इसमें दोस्तों आपको बता दें कि आरबीआई ने अपनी South Asian Association for Regional Cooperation SAARC स्वयं सुविधा के तहत राशि प्रदान करने के लिए सहमत हुआ है। और यह धन श्रीलंका को बाहरी भंडार का पर्याप्त स्तर बनाए रखने में मदद करेगा, ठीक है दोस्तों। और बता दें आपको कि Central Bank of Sri Lanka governor कौन है? इंद्रजीत कुमार स्वामी, ठीक है। और आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास, जो अभी हाल में बने हैं, याद रखिएगा पच्चीसवें नंबर के। इससे पहले उर्जित पटेल थे। आरबीआई का हेडक्वार्टर है मुंबई में। नेशनलाइजेशन हुआ था इसका राष्ट्रीयकरण एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। तो ये फैक्ट आप याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स दोस्तों, लेबनान में संयुक्त राष्ट्र के नए विशेष समन्वयक रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किया गया है जान कुबिस को, ठीक है, ऑप्शन बी। दोस्तों 9 जनवरी को यूएन के महासचिव जो हैं एंटोनियो गुटेरस ने लेबनान में संयुक्त राष्ट्र के विशेष समन्वयक रूप में जान कुबिस को नियुक्त किया, ठीक है। और वह डेनमार्क के परनील डाहलर कार्नेल के कमान, ये जो कमान संभालेंगे, जो नवंबर दो हज़ार सत्रह से कार्यकारी समन्वयक का कार्य कर रहे थे। जान कुबिस दोस्तों स्लोवाकिया के विदेश मंत्री भी थे, ठीक है। तो लेबनान में संयुक्त राष्ट्र के नए विशेष समन्वयक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? जान कुबिस को। और ये किया है यूएन के महासचिव एंटोनियो गुटेरस, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है, सियांग नदी के ऊपर भारत के सबसे लंबे single lane steel cable suspension पुल का नाम क्या है? इसका नाम है ब्योरोंग पुल, ठीक है, ब्योरोंग पुल। देखिए दोस्तों, अरुणाचल प्रदेश के सीएम जो हैं पेमा खांडू ने ऊपरी सियांग जिले में सियांग नदी पर भारत के सबसे लंबे single lane steel cable suspension पुल का उद्घाटन किया है। इस पुल का नाम क्या है? ब्योरुंग पुल है। और 300 मीटर लंबे इस पुल को संसाधनों के नॉन लैब लैप्सेबल सेंट्रल पुल के तहत दोस्तों उत्तर पूर्वी क्षेत्र विकास मंत्रालय के द्वारा वित्त पोषित किया गया, ठीक है।
तो ये जो अरुणाचल प्रदेश के सीएम हैं, मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने भारत के सबसे लंबे single lane steel cable suspension पुल का नाम क्या है? ब्योरोंग पुल है, जिसका उद्घाटन किया है यहाँ के सीएम। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 10 जनवरी को मनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस। ठीक है, हिंदी भाषा की महानता को बढ़ावा देने के लिए दोस्तों हर वर्ष 10 जनवरी को यह हिंदी दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड हिंदी डे। और पहला विश्व हिंदी सम्मेलन दोस्तों हुआ था 1975 में, 10 जनवरी को आयोजित किया गया था और इस दिन की मानकता हर वर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, और प्रथम हिंदी विश्व सम्मेलन का दोस्तों उद्घाटन प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी ने नागपुर में किया था। देखिए दोस्तों यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, राष्ट्रीय हिंदी दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है 14 सितंबर को। कब? 14 सितंबर को मनाया जाता है। और वर्ल्ड हिंदी डे की बात करें, विश्व हिंदी दिवस, तो 10 जनवरी को मनाया जाता है। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है, 8 मई 2019 को सेबी द्वारा गठित अनुसंधान सलाहकार समिति का प्रमुख कौन होगा? डॉक्टर शंकर डे। ठीक है, देखो दोस्तों भारतीय सुरक्षा और विनिमय बोर्ड यानी SEBI, securities and exchange board of India, S E B I, इसका full form securities and exchange board of India, एक अनुसंधान सलाहकार समिति गठन किया जिसकी अध्यक्षता करेंगे डॉक्टर शंकर डे करेंगे। और यह समिति पूंजी बाजार के विकास और विनिमय के लिए प्रासंगिक अनुसंधान शुरू करने के लिए नीति बनाने में सहयोग करेगी। और इस समिति में दोस्तों प्रमुख वित्तीय अर्थशास्त्री और बाजार व्यवसायी शामिल होंगे। ठीक है, इसकी अध्यक्षता कौन करेगा? सेबी द्वारा गठित अनुसंधान सलाहकार समिति का doctor Shankar Dey. We are displaced नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा, मलाला यूसुफजई। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। 9 जनवरी दोस्तों भारत में वी आर डिस्प्लेस्ड नामक पुस्तक जारी की गई। इस पुस्तक के लेखक है मलाला यूसुफजई। और दोस्तों इस पुस्तक में दोस्त दुनिया भर की यात्रा करने और शरणार्थी शिविरों का दौरा करने के उनके अनुभवों का इसमें विवरण दिया गया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मलाला यूसुफजई को 2014 में शांति का नोबेल पुरस्कार मिलता है। ठीक है, पीस प्राइज मिला था, शांति का नोबेल प्राइज। तो आप याद रखिएगा किसके साथ? कैलाश सत्यार्थी जी के साथ, जिन्होंने बचपन बचाओ आंदोलन की शुरुआत की थी, संयुक्त रूप से मिला था। ठीक है, मानवाधिकार और ये बच्चों की शिक्षा के लिए कार्य करने वाली कार्यकर्ता, ठीक है, मलाला यूसुफजई को मिला है, मिला था ये। और ये इनकी पुस्तक वी आर डिस्प्लेस्ड बहुत फेमस है, याद रखिएगा, मलाला यूसुफजई। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की नवीनतम विश्व रैंकिंग में नंबर एक स्थान प्राप्त किसने किया है? तो किया है मुक्केबाज मैरी कॉम ने। ठीक है, याद रखिएगा ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों बॉक्सर एमसी मैरी कॉम ने अंतर्राष्ट्रीय मुक्केबाजी संघ की नवीनतम विश्व रैंकिंग में नंबर वन स्थान हासिल किया है। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया में दो हज़ार अठारह राष्ट्रमंडल खेल में गोल्ड मेडल जीता था। ठीक है, उन्होंने दोस्तों बुल्गारिया में प्रतिष्ठित स्ट्रेटजा मेमोरियल में भी रजत पदक जीता। ठीक है, और 2018 में दोस्तों वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने के बाद यह विश्व चैंपियनशिप के इतिहास में सफल मुक्केबाज बन गई हैं। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है मुक्केबाज मैरी कॉम, मुक्केबाज मैरी कॉम।
हमारा अगला क्वेश्चन है, बारह और तेरह जनवरी दो हज़ार उन्नीस को पहली भारत मध्य एशिया वार्ता, पहली भारत मध्य एशिया वार्ता कहाँ आयोजित की जाएगी? उज्बेकिस्तान में आयोजित की जाएगी, ठीक है, याद रखिएगा। इसकी सह अध्यक्षता विदेश मंत्री जो है अपनी सुषमा स्वराज और उज्बेकिस्तान के विदेश मंत्री अब्दुल्ला अजीज कामिलोव करेंगे। सम्मेलन के प्रतिभागी दोस्तों भारत और अफगानिस्तान और मध्य एशिया के बीच संपर्क के मुद्दों पर विचार विमर्श करेंगे, ठीक है। तो बारह और तेरह जनवरी दो हज़ार उन्नीस को पहली भारत मध्य एशिया वार्ता आयोजित की जाएगी उज्बेकिस्तान में। अब देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर। एक सौ छठवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस में exhibitor of the year award किसे मिला है? तो मिला है डीआरडीओ पवेलियन को मिला था। और ये कहाँ आयोजित किया गया था? एक सौ छठवां भारतीय विज्ञान कांग्रेस पंजाब के लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में आयोजित किया गया था। तो आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फिर आप देख लेते हैं आज का क्वेश्चन हमारा क्या है। एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से ग्लोबल सोलर काउंसिलिंग के अध्यक्ष रूप में किसने पदभार संभाला है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जल्दी से जल्दी आप लोग कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, ठीक है। और वीडियो लाइक जरूर करें, शेयर जरूर करें। दोस्तों हमारे दूसरे चैनल की लिंक, डिजिटल स्टडी की लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सब्सक्राइब जरूर कर लें। वहाँ पे मैं आपको जीके की वीडियोस अपलोड करता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें, वीडियो पसंद प्लीज़ लाइक जरूर करें, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, जल्दी से कमेंट करें। स्वस्थ रहें, व्यस्त रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।